सीएम योगी का ऐलान, शहीद पृथ्वी के परिवार को मिलेगी 50 लाख की आर्थिक मदद, एक सदस्य को नौकरी। मथुरा में सड़क हादसा, शराब पीकर कार चलाना जिंदगी पर पड़ा भारी, दो दोस्तों की मौत। कानपुर पुलिस का बर्बर चेहरा, गोद में बच्चा लिए पिता को लाठी से पीटा, बिलखते मासूम को देखकर भी तरस नहीं आया। प्रतापगढ़ में भीषण सड़क हादसा, बेटी का तिलक चढ़ाकर लौट रहे पिता समेत चार लोगों की हादसे में मौत। प्रयागराज माघ मेले में संगम की रेती पर 580 हेक्टेयर भूमि पर बसेगा माघ मेला। प्रयागराज में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से होगी शहर की निगरानी, माघ मेले के पहले लागू होगी व्यवस्था। लखनऊ में नकली नोटों के अंतर्राष्ट्रीय तस्कर को यूपी एसटीएफ ने किया गिरफ्तार। प्रयागराज के एक मामले में था वांछित। योगी सरकार ने की कड़ी कार्रवाई, 127 करोड़ की कर चोरी में वाणिज्य कर के चार अफसर निलंबित, एसआईबी में थे तैनात चारों अफसर। गोरखपुर में संस्थापक समारोह में बोले शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, नई शिक्षा नीति में गोरखपुर बनेगा स्पेशल एजुकेशन जोन। गोरखपुर में सीएम योगी ने जनता दरबार में सुनी लोगों की फरियाद, सीडीएस जनरल रावत को दी गई श्रद्धांजलि। आईसीयू के बाहर से बेटे वरुण को देख भर आई माता पिता की आंखें, बोले मेरा बेटा योद्धा है, जीत कर लौटेगा। सम्मानित सभ्य जीवन और बुनियादी जरूरतों के लिए मानव अधिकार आवश्यक, doctor Subodh. Gola Gorakhpur. DAV PG college में विश्व मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय सेवा योजना दयानंद इकाई द्वारा प्राचार्य डॉक्टर शैलेश पांडे की अध्यक्षता में मानव अधिकार समस्याएं और चुनौतियां विषय पर व्याख्यान का आयोजन किया गया। कार्यक्रम अधिकारी डॉक्टर मनोज कुमार श्रीवास्तव ने सभी का स्वागत करते हुए कहा कि मानव अधिकारों से तात्पर्य उन सभी अधिकारों से है जो व्यक्ति के जीवन, स्वतंत्रता, समानता एवं प्रतिष्ठा से जुड़े हुए हैं। मुख्य वक्ता राजनीति शास्त्र विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर सुबोध कुमार ने कहा कि 10 दिसंबर 1948 के दिन लोगों के अधिकारों की सुरक्षा और रक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा सार्वभौमिक मानवाधिकार घोषणा पत्र को आधिकारिक मान्यता दी गई। योद्धाओं को शोक सभा आयोजित कर दी गई श्रद्धांजलि। गोला गोरखपुर। उपनगर गोला के भड़सड़ा गांव में स्थित आरके मेमोरियल एकेडमी पर देश के प्रमुख रक्षा अध्यक्ष सीडीएस जनरल बिपिन रावत व उनकी धर्मपत्नी सहित 11 अन्य लोग तमिलनाडु के कुन्नूर में बुधवार को एक हवाई दुर्घटना में अपनी जान गंवा दी। मौके पर स्कूल के प्रबंधक बागेश्वरी राय ने कहा कि हम सभी ने अपने देश के एक कुशल सशस्त्र बलों में अपना योगदान देने वाले ज्ञानवान अच्छे रणनीतिकार विभूति को खो देने से बहुत बड़ी क्षति हुई है।
इस अवसर पर प्रधानाचार्य सुनीता सिंह, विपिन पाठक, गुड़िया पाठक, रजत राय सहित छात्र छात्राएँ अधिक संख्या में शामिल थे। कुशल व्यवहार जीवन का आईना है, आचार्य विनोद। गोला गोरखपुर। कुशल व्यवहार आपके जीवन का आईना है। इसका जितना अधिक इस्तेमाल करेंगे, आपकी चमक उतनी ही बढ़ेगी। यदि वर्तमान को ठीक कर लिया गया है तो भविष्य के सफल होने की संभावना बनती है। उक्त विचार गोला ब्लॉक के भटनीपार खुर्द गांव में श्री सतचंडी महायज्ञ में आयोजित राम कथा के पांचवें दिन अयोध्या से पधारे मानस मर्मज्ञ आचार्य विनोद महाराज ने श्रद्धालुओं को कथा का रसपान कराते हुए व्यक्त की। इसके पूर्व कथा का शुभारंभ इंजी रामाशंकर दुबे एवं डॉक्टर अनूप तिवारी ने व्यासपीठ की आरती करके कथा का शुभारंभ किया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से सुभाष चंद्र तिवारी, अनिल मिश्रा, रत्नेश मिश्रा, हरीश दुबे, ब्रह्माजीत दुबे, सूरज मिश्रा, श्याम देव यादव, सत्य प्रकाश यादव, श्याम मुरारी यादव, उमाकांत मिश्रा, सोशल मिश्र, रणधीर दुबे, देव प्रकाश शुक्ला, शशिधर मिश्रा सहित आदि श्रद्धालुओं श्रोतागण मौजूद होकर कथा का रसपान किए। हवाई दुर्घटना में जान गंवा देने वाले वीर शहीदों को नमन कर दी गई श्रद्धांजलि। गोला गोरखपुर। आदर्श नगर पंचायत गोला के वेवरी चौराहे पर स्थित डॉक्टर अंबेडकर गेट पर तमिलनाडु के कुन्नूर में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में प्रमुख रक्षा अध्यक्ष सीडीएस जनरल बिपिन रावत व उनकी धर्मपत्नी समेत 11 लोगों ने अपनी जान गंवा दी। इनके आकस्मिक निधन पर गौतम बुद्धा सेवा समिति के तत्वाधान में समाज सेवी मनीष जायसवाल के नेतृत्व में श्रद्धांजलि सभा का आयोजन कर कैंडल जलाकर नम आंखों से दी गई श्रद्धांजलि। श्रद्धांजलि सभा में प्रमुख रूप से परमात्मा प्रसाद, रणविजय सेक्टर अध्यक्ष दिनेश, डॉक्टर अरुण, अजय बौद्ध, मंगेश, सुधीर कुमार, राजेश शर्मा, सिद्धार्थ, रामदेव, विनोद, टुनटुन, सत्येंद्र, सन्नी सहित आदि लोग शामिल रहे। Barhalganj national college of law में मानवाधिकार दिवस पर संगोष्ठी। Barhalganj national college of law के प्राचार्य डॉक्टर अभिषेक पांडे ने कहा कि दो विश्व युद्ध होने के बाद जब मानवता तार तार हो गई तो चारों तरफ अशांति का माहौल बन गया। तब विश्व के राष्ट्र अध्यक्षों ने बैठक कर पुनः युद्ध न हो, शांति कायम रहे, इसे ध्यान में रखकर संयुक्त राष्ट्र का निर्माण किया। साथ ही मानवाधिकार को चार्टर में स्थान दिया, जिसे 10 जुलाई 1948 को अंगीकार किया गया। कॉलेज में मानवाधिकार दिवस पर आयोजित संगोष्ठी को संबोधित कर रहे थे। डॉक्टर सुनीता गुप्ता ने कहा कि हमें अपने कार्यों को नियंत्रित रखना चाहिए। इसी क्रम में कॉलेज के छात्र छात्राओं में दीपक तिवारी, जागृति, खुशबू, मिताली, सतीश, दिव्या तिवारी, अंशु यादव, आशीष कुशाग्र ने भी अपने अपने विचार व्यक्त किए। Barhalganj national post graduate college के प्राचार्य प्रोफेसर आनंद कुमार ने कहा कि व्यक्ति कभी सेवानिवृत्त नहीं होता।
Barhalganj national post graduate college के प्राचार्य प्रोफेसर आनंद कुमार ने कहा कि व्यक्ति कभी सेवानिवृत्त नहीं होता, उसका कर्म व सेवा ही भाव पहचान होती है। सेवानिवृत्ति शासन की एक प्रक्रिया है जो एक उम्र के साथ किया जाता है। इसके बाद भी समाज के प्रति उनकी ज़िम्मेदारी और बढ़ जाती है, जो समाज हित के लिए होता है। वे कार्यालय अधीक्षक शैलेश पांडे के सेवानिवृत्त पर पुस्तकालय हाल में आयोजित विदाई समारोह को संबोधित कर रहे थे। विदाई समारोह में पुस्तकालय अध्यक्ष वीरेंद्र तिवारी ने सभी के प्रति आभार व्यक्त किया। इस अवसर पर doctor Virbhadra Tiwari, doctor Yogendra Tiwari, doctor Vinod Pandey, Anil Tiwari, Ashish Shukla सहित अन्य लोग उपस्थित रहे। शिव शक्ति मंदिर भेड़ीताल छावनी बड़हलगंज प्रांगण में सैकड़ों गरीबों असहायों में कंबल वितरण किया गया। बड़हलगंज विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी चाणक्य विचार संस्थान परिवार के द्वारा शुक्रवार को शिव शक्ति मंदिर भेड़ीताल छावनी बड़हलगंज प्रांगण में सैकड़ों गरीबों असहायों में कंबल वितरण किया गया। कार्यक्रम में उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए संगठन के संरक्षक पूर्व मंत्री राजेश त्रिपाठी ने कहा कि संस्थान संगठन सामाजिक कार्यों में निरंतर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते आया है, जो बहुत ही सराहनीय है। इस दौरान राष्ट्रीय प्रवक्ता दुर्गेश मिश्रा, प्रदेश अध्यक्ष विनय कुमार तिवारी, पूर्वांचल प्रभारी आचार्य कन्हैया तिवारी, गंगा सागर शाही, विनय कुमार गुप्ता आदि मौजूद रहे। बड़हलगंज के मिनी स्टेडियम में लगभग 300 बेटियों का एक साथ सामूहिक रूप से विवाह संपन्न होगा। पूर्व मंत्री ने तैयारियों का लिया जायजा। बड़हलगंज मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के तहत बड़हलगंज के मिनी स्टेडियम में लगभग 300 बेटियों का एक साथ सामूहिक रूप से विवाह संपन्न होगा। समाज कल्याण विभाग गोरखपुर और जनसेवा संस्था की देखरेख में संपन्न होने जा रहे इस समारोह की तैयारियों का जायजा लेने पहुँचे पूर्व मंत्री राजेश त्रिपाठी, जनसेवा अध्यक्ष महेश उमन ने बताया कि कल का आयोजन एक बार फिर ऐतिहासिक होगा। एक साथ 300 बेटियों का सिंदूरदान होगा, जयमाल होगा और फिर एक साथ 300 बेटियों को हम लोग विदा करेंगे। उन्होंने बताया कि जिस लड़की के पिता नहीं होंगे उसका कन्यादान भी जनसेवा के लोग करेंगे। कार्यक्रम स्थल के तैयारियों के निरीक्षण के दौरान भाजपा एनजीओ प्रकोष्ठ के संयोजक विनय तिवारी, भाजपा गोपालपुर मंडल अध्यक्ष संतोष त्रिपाठी, बबलू मदेशिया, नीरज पाल, संजय शर्मा सहित अन्य कई लोग मौजूद रहे।
सामूहिक विवाह को सफल बनाने के लिए हुई ब्लॉक पर बैठक। कौड़ीराम। कौड़ीराम विकास खंड के अंतर्गत सामूहिक विवाह कार्यक्रम समारोह के लिए कौड़ीराम ब्लॉक पर सफाई कर्मचारियों, पंचायत सहायक तथा पंचायत सचिव की बैठक बुलाई गई। इस बैठक का संबोधन एडीओ समाज कल्याण ने की। कौड़ीराम विकास खंड के अंतर्गत सामूहिक विवाह कार्यक्रम में बांसगांव लोकसभा के सांसद कमलेश पासवान मुख्य अतिथि और विशिष्ट अतिथि गोरखपुर ग्रामीण के विधायक विपिन सिंह होंगे। इस बैठक में एडीओ पंचायत कौड़ीराम, ग्राम पंचायत अधिकारी, सफाई कर्मी, पंचायत सचिव, पंचायत सहायक समेत वहां के कर्मचारी उपस्थित रहे। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कौड़ीराम की ब्लॉक प्रमुख श्रीमती नीता सिंह करेंगी। इस सामूहिक विवाह में 110 जोड़े हिस्सा लेंगे, जिसमें हिंदू तथा मुस्लिम दोनों धर्म के लोग हिस्सा लेंगे। कौआडील में नवनिर्मित स्वास्थ्य उपकेंद्र का उद्घाटन। गगहा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गगहा के अंतर्गत कौआडील में नवनिर्मित स्वास्थ्य उपकेंद्र का उद्घाटन जिला पंचायत सदस्य माया शंकर शुक्ला के द्वारा किया गया। उन्होंने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र में स्वास्थ्य सुविधाओं का ध्यान रखते हुए उपकेंद्र का निर्माण कार्य कराया गया, ताकि यहां के लोगों को तत्काल स्वास्थ्य मुहैया हो सके। इस मौके पर प्रधान प्रतिनिधि Nagendra Sharma, VCPM Ashok Pandey, UNICEF Neelmani Srivastava, CHO Babita Paswan, ANM Krishnamati Devi, ANM Annapurna Chaurasia आदि सैकड़ों ग्रामीण उपस्थित रहे।